यह हैं शारुक खान भाई मजरा पूरब रेलवे स्टेशन से और यह हैं राज खान भाई मैलानी जंक्षन रेलवे स्टेशन से दोनों भाईयों का बहुत बहुत शुक्रिया, थेंक्यू सो मच मेरे भाई, आप दोनों भाईयों का जो 03.55 त्रेन का वीडियो बना कर हमें भेजा, थेंक्यू सो मच आप लोग जहां कहीं भी रहें, खुश रहें, आबाद रहें सामने देख सकते हैं ये 053 55 नंबर ट्रेन का व्यू है जो पहली बात बहराई से मैलानी के लिए रवाना हुई मजरा पूरव रेलवे स्टेशन से एक छोटा सा व्यू इसके अलावा अभी हम आप लोगों को मैलानी जंक्षन रेलवे स्टेशन पर जब इसका आगमन हो रहा था शाम के समय लगबग 5 बशकर 55 मिनट पर तब उस वीडियो को राज खान भाई ने बना कर हमें भेजा था तो बात वहीं है कि 5 बशकर 45 मिनट पर गोमती नगर एक्सप्रेश जो मैलानी से गोरकपूर के बीच में चलती है वो मैलानी जंक्षन देलवे स्टेशन से छूड़ आती है और इसका जो यहाँ पर पहुंचने का समय है वो 5 बशकर 50 मिनट पर रखा गया है यानि केवल 5 मिनट का अंतर है और उस 5 मिनट के चकर में अगर कोई इस ट्रेन से यात्रा कर रहा होता है और लखनों की ट्रेन यानि की गोमती नगर एक्सप्रेश ट्रेन पकड़नी हो तो वो चाहा कर भी इस ट्रेन से गोमती नगर एक्स्प्रेस को नहीं पकड सकता अगर ये ट्रेन राइट टैम भी आ जाती फिलहाल ये 10 मिनट की देरी से मैलानी जंक्षन डेलवे स्टेशन पर पहुंची लगबत 6 बजे के करीब में और 5 बज़ कर 45 मिनट पर गोमती नगर एक्स्प्रेस मैलानी जंक्षन डेलवे स्टेशन से डिपार्ट हो जाती है तो कुछ ट्रेन का टाइम टेबिल ऐसा रखना चाहिए तालमेल ऐसा रखना चाहिए कि ये साड़े पांच बजे ट्रेन मैलानी जंक्षन रेल्वे स्टेशन पर पहुँच जाए जिससे कि अगर पलिया तिकुनिया बिल रहा है कि निवासी लखनओ तक यात्रा करना चाहें तो यहाँ पर पहुँच कर साड़े पांच बजे पहुँच कर पौने छे बजे गोमती नगर एक्सप्रेस को आसानी से पकड़ सकें जिससे वो भी लखनओ की दिशा में यात्रा कर सकें चुकि किराया दोनों का एक ही है चाहे आप पसंजर ट्रेन यानि की अनरक्षित सपेशल ट्रेन से सफर करें या लखनओ का और इस ट्रेन से चाहे तो आप लोग मेलानी जंक्शन रेल्वेसेशन पर पहुँचकर गोमती नगर एक्सप्रेस पकड़ सकते हैं लेकिन ये तभी संभाव होगा जब इस ट्रेन का जो समय है वो साड़े पांच बजे के करीब में मैलानी जंक्षन रेलवे स्टेशन पर रखा जाए फिलाल ऐसा होना मुश्किल ही नामुम्किल लग रहा है लेकिन अगर रेलवे चाहे तो क्या नहीं हो सकता एक छोटी सी है ये समस्या जिसका समधान देलवे को करना चाहिए क्योंकि कई ट्रेने इस सेक्षन पर चलती है लेकिन उन सभी का टाइम ऐसा रखा गिया है कि चाहा कर भी ट्रेने ना पकड़ पाए वीडियो कैसा लगा वीडियो को लाइक जोग कीजेगा चैलर को सब्सक्राइब कीजेगा दुआओं में याद रखेगा अपना ख्याल लखेगा अगले वीडियो में मिलेंगे एक नई अपडेट एक नई जानकारी के साथ जै हिंद जै भारत